Welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number nine. The curved surface area of a cylinder is 1320 centimeter square and its base has diameter 21 centimeter. Find the height of the cylinder. बोला कि कर्व्ड Surface Area दे दिया है Cylinder का और वो दे दिया है कितना 1320 centimeter square and its base, इसका जो बेस है या तो ये बेस माने या ये बेस माने, तो मान लेते हैं इसको बेस। तो ये हमका बेस जो है इसका डायमीटर जो दिया हुआ है, ये जो पूरा लेंथ दिया हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक दे दिया 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर। तो कह रहे हैं find the height of the cylinder. तो हाइट निकालनी है आपको, ये जो एच है वो कितना होगा ये फाइंड करना है। तो इसके लिए क्या करना होगा, सॉल्यूशन। पहले आपको क्या करना होगा, इसमें जो दिया हुआ है ये कर्व्ड Surface Area उसका यूज कर लीजिए। तो सिंस दिया हुआ है curved surface area, curved surface area of the cylinder is equal to 1320 centimeter square. So यहाँ पर कर्व्ड Surface Area इतना हो गया। तो हम ये जानते हैं formula 2 pi R H is the formula for curved surface area. ये होता है 1320 हो गया। ओके, अब यहाँ पर देखिए आर की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पर आप देखिए देख सकते हैं 21 यदि आपका डायमीटर है तो यहाँ से आप रेडियस, रेडियस निकाल सकते हैं, राइट। तो रेडियस हो जाएगा 21 का हाफ, तो रेडियस हो जाएगा आपका 21 अपान टू। यहाँ पे यूज कर लेंगे 2 इंटू पाई की वैल्यू यदि नहीं दिया हुआ है तो आप 22/7 हमेशा यूज करेंगे, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई आर, आर की वैल्यू है 21 अपान टू मल्टीप्लाइड बाई एच, इसको हो जाएगा 1320। सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, टू वन जा टू, टू वन जा टू। अब यहाँ पर जो बचा हुआ है वो बचा है twenty two into three into H equal to one thousand three hundred twenty. अब ट्रांसपोज कर देंगे जो भी इधर बचा हुआ है, तो एच बराबर हो जाएगा 1320 होल अपान ये हो जाएगा 22 मल्टीप्लाइड बाई 3। यहाँ से करेगा थ्री वन जा थ्री और ये हो जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन बचा ट्वेल्व हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, जीरो, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और इलेवन फोर जा फोर्टी फोर और ये जीरो हो जाएगा, टू वन जा टू और यहाँ पे कटेगा फिर टू टू जा फोर, जीरो हो जाएगा। मीन्स ये हो जाएगा twenty, twenty what centimetre. So आपका जो है यहाँ पर निकल गया 20 सेंटीमीटर और 20 centimetre is the height. So Height of the cylinder is equal to 20 centimeter. Thank you so much for watching. Bye.